हेलो मेरे प्यारे, कैसे आप सभी लोग, कैसे चल रही आपकी पढ़ाई। मैं महेंद्र पार्थसारथी आशा करता हूं कि आप लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और हाँ, अपनी अपनी पढ़ाई में बिल्कुल मेरे प्यारे व्यस्त होंगे। दोस्तों आज हम आप सबको पढ़ाने वाले हैं, जैसे फिजिक्स के जो न्यूमेरिकल लगाते हैं बच्चे, वहां पर सबको परेशानी होती है क्योंकि जो फिजिक्स होता है, फिजिक्स को लगाने के, के लिए आपका फार्मूला, उसके साथ साथ कुछ फार्मूले जो कांस्टेंट वैल्यूज होती है उसको आपको याद करके रखना होता है। तो वो सभी इंपॉर्टेंट जो आपके नियतांक कांस्टेंट वैल्यूज हैं उनको मैं आज आपको बताने वाला हूं। आप लोग इसको विधिवत तरीके से नोट करिएगा और हाँ, प्रत्येक पॉइंट को आपको क्या करना है, समझ करके याद कर लेना, जिससे आपको न्यूमेरिकल लगाने में परेशानी मेरे प्यारे ना हो। तो ध्यान दीजिएगा, जो सबसे पहला आपका है प्रकाश की चाल। प्रकाश की चाल जो होती है मेरे प्यारे, ये निर्वात में, ये प्रकाश की जो चाल होती है निर्वात की बात किया गया, निर्वात में प्रकाश की चाल जो होती है तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। और यही मेरे प्यारे याद करना सर्वाधिक प्रकाश की चाल होती है, सर्वाधिक प्रकाश की चाल होगी। यानी अगर बात किया जाए कि प्रकाश की सर्वाधिक चाल कितनी होती है मेरे प्यारे, बता देना थ्री इंटू टेन पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, वो भी किसमें होता है, निर्वात में होता है। दूसरी बात आपका होता है गुरुत्वीय नियतांक। गुरुत्वीय नियतांक यानी आपका क्या होता है, कैपिटल डी। यहाँ कभी कभी आपको सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक के नाम से भी जाना जाता है ये। तो जो इसकी वैल्यू होती है मेरे प्यारे वह है six point six seven ten की power minus eleven newton metre square प्रति किलोग्राम स्क्वायर, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर। कहीं कहीं यही आपको देखने को मिलेगा न्यूटन मीटर और किलोग्राम की पावर माइनस टू, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहां से भी आपको समझ लेना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे, ये बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आवोगाद्रो संख्या ये तो इंपॉर्टेंट आपका है ही, इसकी जो संख्या होता है six point zero two two, यहाँ तो आपको टू लिया गया, कहीं कहीं आपको zero point zero six point zero two two ten की पावर माइनस तेईस मोल आपका प्रति मोल होता है। अब एक दूसरी बात आपकी आती है बोल्ट्जमान नियतांक, इसको हम केबी से डिनोट करते हैं मेरे प्यारे, और केबी की जो वैल्यू होती है one point three eight ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री जूल प्रति कैलोरी और जूल प्रति के आपका होगा। इस बात को आपको विधिवत तरीके से याद करना, ये तो जाने ही ना पाए, ये वाली सारी चीजें आपको हंड्रेड परसेंट याद करके रख लेना है। अब ये सारी चीजें जैसे आपको क्या होता है, आपके बोर्ड पेपर का आपकी जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ इलेवंथ के बच्चों के साथ साथ जैसे आप पॉलिटेक्निक की तैयारी कर रहे हैं, एयरफोर्स नेवी की तैयारी कर रहे हैं, या इन सभी कुछ एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो आपकी यहाँ से क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। सी यू टी हो गया, वहां से भी वहां भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे एन टी पी सी पर वायु का घनत्व कितना होता है, तो one point two nine kilogram प्रति मीटर क्यूब। ये तो आपका क्या होगा मेरे प्यारे, घनत्व का क्या होता है, आ, मात्रक होता है, क्योंकि घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, यम बटे आयतन क्या हो, मीटर क्यूब, है ना। ये अब बात आती है जल का घनत्व क्या है, ये आपको एन टी पी सी की अगर आपको पता होगा एन टी पी सी का मतलब क्या होगा, एन टी पी सी का आ, कमेंट करके आप मुझे बताइए कि एन टी पी सी का मतलब आप लोग क्या समझते हैं। दूसरा जल का घनत्व क्या होता है, वन पॉइंट जीरो जीरो, कहीं कहीं आपको वन इंटू टेन की पावर थ्री मिल जाएगा तब भी आपको दिक्कत नहीं लेना है। कहीं कहीं आपको केवल मिलेगा दस की power three kilogram metre cube या एक हजार किलोग्राम मीटर प्रति क्यूब मिलेगा, तब भी आपको यहाँ घबराना नहीं है, आपको याद करके रख लेना है। पारे का घनत्व की बात करेंगे, पारे का जो घनत्व होता है मेरे प्यारे वन तेरह दशमलव छह इंटू टेन की पावर थ्री किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब होता है। पारे का घनत्व भी याद करना। ये पारा जो होता है मेरे प्यारे, इसकी एक विशेषता है, यह आपका एक द्रव धातु भी होता है, इसलिए पारों को पढ़ के रखना। पारा क्या है, एक आपका द्रव धातु होता है, तो ध्यान ध्यान देना है। अब यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण क्या है, गुरुत्वीय त्वरण मतलब ध्यान दीजिए, जो गुरुत्वीय त्वरण का होता है मेरे प्यारे आपको याद होगा नौ पॉइंट आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, या कहीं कहीं आपको देखने को मिलता है आपके हित के लिए वहां पर मिल जाएगा दस केवल लिखा, दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर मिल जाता है, इसको ध्यान देना। अब से घनत्व क्या होता है, घनत्व का मतलब देखिए, घनत्व का मतलब होता है कभी मान लीजिए कोई आपका एक छोटा सा स्थान है, ये एक कमरा ये है, दूसरा ये, दोनों कमरे बराबर हैं, इसमें पचास व्यक्ति बैठे हैं, मान लीजिए इसमें आपके एक हजार व्यक्ति बैठे हैं, इसमें बच्चों की संख्या मतलब इसमें ज्यादा लोग बैठे इसका घनत्व अधिक होगा, इसकी संख्या क्या है, मतलब एक एकांक आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को क्या बोलेंगे मेरे प्यारे, हम घनत्व के नाम से जानते हैं। ये तो त्वरण आपको पता हो गया। वायुमंडलीय दाब क्या होगा ये आपको पढ़ के रखना है मेरे प्यारे, वायुमंडलीय दाब को आपको विधिवत तरीके से पढ़ के रखना है। ये one point zero one ten की पावर फाइव न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। और बर्फ की गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा क्या होती है, जैसे आपको पता है कि कोई एक धातु एक अवस्था दूसरी अवस्था में जब बदलती है, है ना, कुछ न कुछ के ऊष्मा में क्या होता है अंतर होता है, वही अंतर आ, क्या क्या गुप्त ऊष्मा के नाम से जाना जाएगा, इसको आपको पढ़ लेना है। ये कितना होता है अस्सी किलो कैलोरी है ना, ग्राम होगा यहाँ पे, यहाँ पर आपका अस्सी किलो कैलोरी होगा मेरे पे, यह बात को आपको ध्यान देना है। अब सबसे लास्ट में अगर मैं बात करूंगा तो आपकी जो दो तीन लास्ट क्वेश्चन है आपका, जैसे पृथ्वी का द्रव्यमान, पृथ्वी का द्रव्यमान यानी कि मास ऑफ अर्थ कितना होता है, हम ई से डिनोट करते हैं five point nine eight ten के पावर ट्वेंटी फोर किलोग्राम होता है। कहीं कहीं आपके आपको देखो यहाँ पर सिक्स मिल जाएगा, थोड़ा डिफरेंट मिल जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं है, आपको निकटतम वैल्यू को ध्यान देना है। पृथ्वी की औसत त्रिज्या कितना होता है, हम आर से डिनोट करते हैं six point three seven ten के पावर सिक्स मीटर होता है। ये मेरे प्यारे आपको नोट कर लेना है। एक बात याद कर लेना मेरे प्यारे, ये सभी आपके वो आपके आ, न्यूमेरिकल लगाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए प्रत्येक पॉइंट को आपको समझ करके लिख लेना और याद कर लेना है। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा जरूर कि एन टी पी का मतलब क्या होता है। आप ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपको अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करेंगे। Bye bye.